प्रभात बच्चों, कैसे हैं आप लोग? पढ़ाई कर रहे हैं ना आप लोग? हम्म, आप तो अच्छे बच्चे हैं, आप तो पढ़ाई कर रहे होंगे, है ना? तो कल मैंने आपको पाठ दो वर्ण पढ़ाया था पढ़ाया था ना? पाठ दो, मैं उसी पाठ का आज, कल मैंने page no.1 पढ़ाया था उसी पाठ का, आज मैं page no.2 पढ़ाऊंगी उसी पाठ का। कल मैंने आपको बताया था ना कि वर्ण किसे कहते हैं, भाषा की वह छोटी से छोटी इकाई, ध्वनि के छोटी छोटी जिसके टुकड़े ना किए जा सके, शब्द के टुकड़े किए जा सकते हैं, वाक्य के भी किए जा सकते हैं, लेकिन वर्ण के नहीं। आ, स्वर बताए थे मैंने आपको कितने स्वर होते हैं, तो ग्यारह स्वर होते हैं और व्यंजन कितने होते हैं, तैंतीस, और दो जो होते हैं वो अयोगवाह शब्द अक्षर होते हैं। आज मैं आपको बताऊंगी व्यंजन, कॉन्सोनेंट्स, इंग्लिश में कहते हैं कॉन्सोनेंट्स, हिंदी में कहते हैं व्यंजन। जो वर्ण स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं अथवा लिखे जाते हैं उन्हें व्यंजन कहते हैं। जो वर्ण यानी कि जो अक्षर स्वरों की सहायता से, स्वर जानते हो ना, अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ए, ऐ, ओ, औ, ये स्वर होते हैं ना, इनकी सहायता से जो लिखे जाते हैं उन्हें कहते हैं व्यंजन। जैसे का, ख, जैसे का प्लस आ इक्वल टू का, चा प्लस आ इक्वल टू चा। हिंदी में तैंतीस व्यंजन होते हैं। कितने होते हैं? तैंतीस। व्यंजन कौन कौन से होते हैं? का, ख, ग, घ, ञ, च, छ, ज, झ, व, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, स, स, ह। हा तक होते हैं व्यंजन। क्या होते हैं? व्यंजन। हिंदी के वर्णमाला, हिंदी अल्फ़ाबेट, वर्णमाला क्या कहते हैं? अल्फ़ाबेट। जिस प्रकार मोतियों की पिरोकर मोतियों की माला बनती है, उसी प्रकार वर्णों को मिलाकर वर्णों की माला अर्थात वर्णमाला बनती है। कल मैंने आपको बताया था ना, जिस प्रकार हम मोतियों की माला बनाते हैं उसी प्रकार वर्णमाला होती है। हम्म, स्वर होते हैं ग्यारह, व्यंजन होते हैं तैंतीस। कितने होते हैं वर्णमाला में? फोर्टी फोर, है ना। हिंदी में कहते हैं चवालीस और इंग्लिश में कहते हैं फोर्टी फोर। आप लोग जानोगे नहीं चवालीस क्या होते हैं। तो स्वर होते हैं इलेवन, व्यंजन होते हैं आपके थर्टी थ्री, और दोनों को मिला के कितने हो गए? फोर्टी फोर। आप लोगों ने काउंट किए था ना, मैंने किए कहा था काउंट करके रखना। हम्म, वर्णों के अव्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। सॉरी सॉरी <laughs> वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। वर्णों के व्यवस्थित समूह को क्या कहते हैं? वर्णमाला। स्वर के बिना व्यंजन हलंत लगाकर लिखे जाते हैं।
अगर हम स्वर के बिना व्यंजन को लिखते हैं तो उनमें नीचे हलंत, जो नीचे से थोड़ा छोटा सा डंडा सा ऐसे कर देते हैं ना, निशान लगाते हैं ना, उसको बोलते हैं हलंत। क्या बोलते हैं? हलंत। अगर हम स्वर व्यंजन को स्वर के बिना लिखेंगे तो नीचे हलंत लगा के लिखेंगे। आप सोच रहे हो मैम ने ये क्या नीचे कर दिया है ना, तो उसको बोलते हैं हलंत। और जब व्यंजन को स्वर से अलग किया जाता है तो उनको हलंत लगा के ही लिखा जाता है। स्वर के बिना व्यंजन हलंत लगाकर लिखे जाते हैं। क, च, प, ब आदि सभी व्यंजनों में आ स्वर लगा होता है। इन्हें हम हलंत लगाकर इस प्रकार लिखेंगे, जैसे क प्लस आ, तो का के नीचे देखिए हलंत लगा है ना, चा के नीचे देखिए हलंत लगा है, और पा बा इन लोगों के नीचे, इन अक्षरों के नीचे हलंत लगा है ना। हम्म। अनुस्वार और अनुनासिक, अनुस्वार और अनुनासिक। मम्मी जी मेरे बालों में कंघी कर दो। देखो दादी जी चांद कितना चमक रहा है। बच्चों आपने ऊपर कंघी शब्द, कंघी और चांद शब्द में चिन्ह देखे हैं। यह चिन्ह अनुस्वार और अनुनासिक कहलाते हैं। ये जो चिन्ह होते हैं वो कैसे क्या कहलाते हैं? अनुस्वार, यानी कि कंघी में जो अंकी बिंदी है उसको कहेंगे अनुस्वार, और चंद्र बिंदु को कहेंगे अनुनासिक, और नीचे जो लगा उसको कहेंगे हलंत, है ना। चंद्रबिंदी को क्या कहेंगे? चंद्रबिंदु को अनुनासिक, और ऊपर जो अंकी बिंदी लगी उसको क्या कहेंगे? अनुस्वार। तो बच्चों इस पाठ को आप अच्छे से पढ़ेंगे, इस पेज को अच्छे से पढ़ेंगे और इनको याद करेंगे कि व्यंजन कितने होते हैं और व्यंजन को स्वर से अलग करके कैसे लिखा जाता है। ओके बच्चों, आप इनको अच्छे से पढ़ना। Thank you, धन्यवाद।